दोस्तो आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं नौर्थ कोरिया के डिक्टेटर यानि तानाशा किम जोंग उनके बारे में ये अपने तानाशाही रवये के कारण पुरे दुनिया भर की नजरों में आये हैं आये दिन तरह तरह की मिसाइल और बम के परिक्षन की वज़े से कई देश इन से परिशान हैं दोस्तो किम जोंग उनका नाम तो आपने सुना होगा लेकिन इस वीडियो में इनकी लाइफ इस्टाइल और बायोग्राफिक के बारे में बताने वाले हैं आखिर किम जोंग उन अपनी लाइफ इस्टाइल को कैसे फॉलो करते हैं और कितने रूपे खर्च करते हैं और इनके देश के क्या-क्या रूल है आप जानकर हैरान हो जाएंगे तो आप इस वीडियो को जरूर पूरा देखे अगर आपको वीडियो पसंद आये तो इस वीडियो को कर देना को पी योंग यंग नॉर्थ कोरिया में हुआ और 2021 के हिसाब से 37 साल के हैं किम ने अपनी स्कूल की पढ़ायता लीव फिल्ड इस्टैन होल्जली पब्लिक स्कूल स्विजर लेंड से की जिसके बाद इन्होंने एडमिशन लिया किम सेकेंड संग उनिवर्सिटी नॉर्थ कोर है और हर जगा इनकी डेट ऑफ बर्त अंदाजे की तौर पर बताया जाता है किम के पिता एक मिलेटरी लीडर थे और ये कम्यूनिस्ट पार्टी के नेता थे दोस्तों किम जोंग उनको अपनी पढ़ाई करने के लिए सुजर लेंड भेजा गया था और 17 दिसंबर 2011 को अप पान साल में इलेक्शन होते हैं इसलिए कोरिया को डेमोक्रेटिव प्यूपल रिपब्लिक्स ऑफ कोरिया यानि डीपी आर के नाम से भी जाना जाता है लेकिन जितना भी इस देश के बार में पता चला है उस हिसाब से वोट करने वालों के पास सरिफ एक ही चोईस होती है इसलिए कहा जा सकता है कि होने वाले election दिखावे के लिए होते हैं, इनके दो सोतेले भाई भी हैं जिनमें से एक को खुद किम जोंग उनने मरवा दिया था। नोर्थ कोरिया में किम जोंग उनकी पावर आने के बाद उन्होंने कुछ ऐसे काम करें जिससे उन्हें तानशा कहना गलत नहीं होगा। इन्हों अपने चाचा को भूके कुत्तों के सामने डलवा के मरवा दिया और बुआ को जहर दे के मार दिया। किम जोंग उनने अपने देश में टीवी तक पर भी रोक लगवाई हुई है। जिस लगभग हर देश में पहनी जाती है। लेकिन वेस्टन कल्चर का पार्ट होने के कारण इन्होंने अपने देश पर इस पर बैन लगा रखा है। और नौर्थ कोरिया का कोई भी इंसान देश से बाहर नहीं रह सकता। और इस देश में इंटेनेट की बस एक ही कमपनी है। और इंटेनेट पर भी काफी कंट्रोल रखा हुआ है। आप कौन सी वेबसाइट विजिट करते हो, कौन सी मुवीज देखते हो, यहां तक कि आप किस से बात करते हो, यह सब कुछ वहां के सरकारे दोआरा कंट्रोल किया जाता है। और कोई भी इंसान नोर्थ कोरिया में क्राइम करता है, तो इसके पूरे परिवार को सजा दी जाती है, और जेल में डाल दिया जाता है, जिसमें बच्चे से लेकर बुड़े भी शामिल होते हैं, और दोस्तों यहां तक कि इस देश में धार्मे किताबे नहीं रख सकते, यहां सिर्फ किम परिवार और सरकार की पूजा की जाती है, दोस्तों ऐसे कुछ नोर्थ कोरिया के रूल हैं, चली मिलवाते हैं आपको किम जोंग उनकी फैमिली से, तो इनके पिता का नाम किम जोंग इल है, और इनकी मा का नाम को योंग हुई है, और इनका एक ब्रदर है जिनका नाम किम जू ए है अब बात करते हैं किम जूंग उनके हाउस के बारे में तो दोस्तों किम नोर्थ कोरिया में योंग सॉंग के आलिशान घर में रहते हैं जिसमें हर तरह की नई फैसिलिटीज है जैसे के सुमिंग पूल, रनिंग ट्रेक, इस्पा, होर्स रैसिंग ट्रेक और शूटिंग रेंज और यहां तक के इनके फुल सेक्रियोटी का भी खास खयाल रखा गया है किम के घर पर एक परिंदा भी पर नहीं मार सकता इसके अलावा किम के पास 17 पैलेस भी है और साथी साथ किम का खुद का एक प्राइविट आइलेंड भी है जहां पर वो अमेरिका के सेलेप्स के साथ टाइम स्पेंड करते हैं वहीं बात करें किम जोंग उनके कार कलेक्शन के बारे में तो इनके पास कार है लेक्सिज एलेक्स 500 अर्मोड जिसकी कीमत है अंभां है फाइस तक टबस्च कार भी हैं जो इनके पास है जो इन्देन करनसी में होते हैं 6 कड़ो रुपे और इनके पास आर मोल्ड परसनल भी है जिसकी कीमत 1.5 मिलियन यूएज डॉलर और इंडियन करनसी में 11 कड़ो रुपे और इनके पास मरसडीज की मया बैच S600 पुलमेंट गाड है जिसकी कीमत 1.4 मिलियन यूएज डॉलर और इंडियन करंसी में 10 कड़ो रुपे दोस्तों इनके कार की प्राइज इतनी जादा इसलिए है क्योंकि इनके कार में अलग-अलग फैसिलिटीज है और फुल सेक्रिटी है और वहीं मैं आपको बता दू किम जोंग उनके पास खुद का एक प्राइविट जैट है जिसकी कीमत ह 17 million US dollars जो इन्डियन करंसी में होते है 125 कड़ो रुपे और इसके अलावा इन पास इनका खुद का एक यॉर्ट है और इस यॉर्ट की कीमत है 37,000 करड़ो रुपे तो ये थी किम जोंग उनकी लाइव इस्टाइल और बायकुराफी आपको वीडियो कैसी लगी हमें कमेंट करके जरूर बताना और नैक्स वीडियो की सेलिबिटी के बारे में चाहते हैं ये भी कमेंट करके जरूर बताना अगर आपको वीडियो अच्छे लगी हो तो इस वीडियो कर देना लाइक अगर आप हमारे चैनल पर नए है तो चैनल को कल लेना सब्सक्राइब और बेल आइकन भी प्रेस कर लेना